ये कहना कि Congress पार्टी बिखर गई, Congress पार्टी खत्म हो गई, ये बिल्कुल गलत है। Congress पार्टी एक विचारधारा है, देश में बहुत जीवित है, लाखों करोड़ों लोगों के दिल के अंदर है, और यही पार्टी है जो BJP के खिलाफ लड़ रही है, जो पीछे नहीं हटती है, आइडियोलॉजिकली लड़ रही है, और यही पार्टी BJP को आने वाले समय में हरा के दिखाएगी। We are different than the large number of opposition parties. We work with them, we appreciate them, we believe they are important, but we're different. And the way we are different is we represent a national ideology. We represent a vision for the country. None of the regional parties can represent a vision for the country. They can represent a vision for a community or a vision for a state, but they cannot represent a vision for the country, right? And what we are competing with is a vision that the BJP is proposing for the country. So the space of the Congress party will always be there. BJP कहती है देखो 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 2000 साल पहले, 2000 साल पहले क्या हुआ, वो विजन नहीं होता है। जैसे मैंने किसी से कहा, गाड़ी को आप रियर व्यू मिरर में देख के नहीं चला सकते, एक्सीडेंट होगा। वही हिंदुस्तान को हो रहा है। Congress पार्टी आगे देखती है, भूलते नहीं, हिस्ट्री को भूलते नहीं है, मगर हम आगे देखते हैं, हम देश को विजन देने की कोशिश करते हैं, हम देश की आवाज सुनते हैं। तो हमारे लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, और ये काम सिर्फ Congress पार्टी कर सकती है और कोई BJP नहीं कर सकती।
राहुल जी, ये आपके आ, क्या है कि चार साल सरकार के पूरे हो रहे हैं और सभी मंत्री सरकार रिपीट होने का दावा कर रहे हैं। अभी जो हाल में घटनाक्रम हुआ उसके बाद आपको क्या लगता है कि अब अगले एक साल में सरकार रिपीट के लिए क्या किया जाएगा? और इसी में एक सवाल है, जयराम रमेश जी ने कल कहा था कि बिना चेहरे, बिना चेहरे के चुनाव लड़ेगी Congress, उसमें आपकी क्या राय है?
एक सवाल, एक सवाल प्लीज, एक सवाल। आपने आपने सवाल कर दिया, सवाल का जवाब देंगे, आपने सवाल कर दिया, एक सवाल।
तो देखिए, चुनाव का प्रेडिक्शन आप लोग करते हो, आप लोग जानते हो, मगर मैं आपसे ये कह सकता हूं कि यहाँ पे ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स रहा है और हमारे जो कार्यकर्ता हैं उनकी मतलब अनबिलीवेबल स्ट्रेंथ है। जो मैंने पहले कहा, अगर हमने जो हमारे कार्यकर्ता हैं, जो हमारे लोअर लेवल के लीडर्स हैं, उनको अच्छी तरह, उनका अच्छी तरह प्रयोग किया तो हम चुनाव बहुत आसानी से जीत जाएंगे। जो, जो लोग हमारे लिए काम करते हैं, जो लोग हमारे लिए लड़ते हैं, अगर उनको हमने सही जगह दे दी तो यहाँ पे भयंकर जीत होगी, स्वीप होगा।